आवे जो आप पूरा लोकेशन देख रहे हैं और ये मेरे गाहो का लोकेशन है एक अमधा घर भी पारकिंग यह भी अपना क्येस्कित है इधर असे लेके तला अब देख रहे हैं तो रहें तक पूर अपने ख्रते पूरा अधिनघ्ड twenty कि अपनी हल्दी बनके रेडी हो चुकिए इसको तीन इसे में डिवाइट करके रखाए देखो यह जो दो तीन अलग अलग तुकड़े हैं यह सब में लसुन डालेंगे लोग अभी फिलाल अभी अभी तक डाला निया अगर डालते तो आपको दिखाता था वह लसुन कैसा र कि यह एक छोड़ा सा हिस्सा मोदा जहां पर गाय बकरी जो भी अपनी बान के रखते हैं यह कार पार्किंग के जगह इसमें अराम से वेगना स्वीट मीनी ऐसीवी गाड़ी चले जाती है और यह है वह कमरा जहां पर लाच्टाम अम लोग बकरा चिकन बना रहे थे त्यू कि पूरानी निशानी के तौर पर इसको ऐसी रखे बट मेक शूर एक आने लिए टाइम बार इसको भी थोड़ा अच्छे जब बनाने वाले इसको और इस जगह भी पूरा कावर करके अब में तास्की इस बैट को लेके बैठना तो बैठ जाओंगा लेके देवा देवा चलो होगे पार दिगा लेके अई यह अपने गाओं के अंदर से निकलना रस्ता है जो टूवर्स हाइवे की तरफ जाता है यह दबा की दिए इसको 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 एक खेत को दबा की दिए पूरा अच्छा गारी से टोटल देखो यहां पे पूरा आपको मतलब मेरा जो गाओं मेना एक देक सिटी में न मतलब यहां पर दूर दूर तक देखेंगे ना सिर्फ आपको खेत दिखेगा बाकी आपको अधर कुछ भी चीज ने दिखने वाला यहां पर हमारे हाप एक BMC स्कूल होती है ना वैसे यहां पर एक सकेड़ वहां पर देखो एक ग्राम पंचाट का स्कूल होता है उच्छ प्रात्मिक विद्धाल बर्वनी सेवा पूरी वारांसी बट लेकिन काफी डैम से में देख रहा हैं यहां पर ना यह लोग साफ सफ कोई भी बोलो दोस्त लेकिन यहां पर क्रिकेट खिलने को जो मजा है या ना वो गाउंड ने भीना है क्योंकि इतने दूर तक ओपन है ना हम लग पहले केला करते थे बस लाद दो या तीन टाइम से में आर हो ना मुझे आपे बिल्कुर क्रिकेट खिलने ने मिल पा रहे ह क्रिकेट खिलने को कि खेर देखते हैं अब ही मेरे बाद और तीन दिन चार दिन बचाया है शायद कुछ खिलने मिल जाए कि जो गारी के बिच्छे में बैटा हो ना यह है हिरो हंडा हंडा की सुपर स्प्लेंडर है और काफी अच्छा स्पेस है में एक्जेक फुरा पीछे तक हो के बैटा हूँ और वह आगे तो कि बटा बीच में बैग मतलब आप समझ लो तीन आदमी इजी लिग से बैठ सकते अब जाके हम लोगाओ के रोट से निकल अपने में हाइवे पर चारो तरफ खेती के तमिल आपको कितना खेत दुखा पर कंटाल जाओंगे अभी मैं में रोट पर आगे सामनों को लगी रिंग रोड रिंग रोड है लागी एक लाश्ट दस साल में बना हो रोड है ता अच कार को हंडेट बोला है टेंपो को 60 80 जो दिया है और बाइक अपने हिसाब में चलती है और सुचो मिनियूम हंडेट दिया और फाइन मिनियूस पर तो समोझ लाप कितना बड़ा है मेरे गा हो सो एक भाई मुझा भी यहां पर ड्रॉप करके चला गया है हाइवे के बस मेरा बाइक इदर आम जबेटिंग फर मैं अधर फ्रेंड्स अभी मेरे दो एक फ्रेंड मत मेरा भाई आने वाला भी यह सीनल से उटन लेके यहां पर आएगा यहां से फिक करके फिर आगे लिके जाएगा चली कहा है ना यह ट्रिपे मेरे बास बाइक नहीं है इसके लिए मैं आपना जो गाहां होता है आपाची आटी आर वन सिक्स्टी आगे से बिस थ्री और बिस फोर का मॉडल है वाट मस्त चलाने पावर काफी अच्छा है इसका वह कुछ आपको खुधाने की लिए रोड यह वह रोड जो शीठी को भी करनेक्न करता है आप लेट लेके आज जो भी लेफ रीट वह सिधह को भी करनेक्क करता है तो मतलब आपको दिखा कि इतने छोटे वर कैसे हो उसके बाद किस साइस के रोड आते फिर वह के पुरा रोड खाली फिर भी हॉन बाजा रहे हैं सबसे बड़ा रिक्स यहां पे लोग रहता है वह तो रोड के बीचों भी चलते हैं लोग ना इनको आगे ख्याल रहता ना इनको पीछे ख्याल रहता है गाओ के रोड़ों पर गाड़ी चलाने का यहीं तो मजा है इद्दम पतली पतली रोड़े दोनों तरफ खेत थोड़ा भी उन्नीस बीचों तो बोले लेट जाओ जमीन पे वहीं साब जाओ के आप ने तो भी आपका बैलेंस अच्छा है तो काफी आप गाड़ी मस में चला स इस गाड़ी में ना अलगी पावर लगता है तीवेस की कोई भी गाड़ी को आप चलाएंगे ना एक पावर अलगी जन्रेट होता है असके चलाने को मतलब बजाच के बाद एक दूस्ती एक गाड़ी ऐसी एक टीवेस की जो मुझे पसंद आती है आटली मतलब एक लाश्ट इमना लाश्ट इमने जब आया तरह तो मेरे वाश्ट गोप्रो था व्लॉक करने के लिए बट कैसा ना सब्सक्राइब में डाला नहीं था और फूटेज अना मुझे बिल्कूल पसंद नहीं आता था तो यह टाम में मुम्बाई में था मैंने अपना हे केफी बनाना पड़ेगा जो की मज़ा नहीं आता है जब से इस चीज के आदत गीरी है ना अच्छा लाइता है अपना दोनों हाथ ये को पुरा खाली है गारी के उपर रहता है और अपना बात करते रहो गारी चलाते रहो यह है रिंग रोड जो फॉक्पर एक आंटर आटर रोड मोलते बस से बोलो या रिक्षय से वोलो इतना यह शॉटकॉट रोड है यह जाने के लिए यहां से आये रोड श्ट्रेट स्ट्रेट टूर्ट टारेक बिहार की तरफ निकल जाता है पट्ना होते वे बीच में आपको एक आजमगड लगेगा आजमगड के बाद जो भी आपका बिहार वगएरा सब आपको लगना चालू हो जाएगा पर देखे ना एक दो दो लें इधर दो लें इधर एक लोट यह जा इन पाइक के लिए चलने के लिए जो की स्लो गारी चलाते साइकल वागेरा उनके लिए बनाया दो अगर आफ लावर निचे उत्रेंगे तो रोड और चोड़ा हो जाता है बस यहां के लोग करना मुझे एक आदर दिवस ने देखो दोनों मीरर गायब है क्यों पता ने यह पैटल पंप दोनों मीरर यह लोग गायब रखेंगे यार मतलब फ़र डिफिकल्ट होता है यार स्पीड में आप हो आपको लेफ राइट किदर भी देखना है तो देखने नहीं मिलता ना यह रोड पे अई मुझे लेफ देखना तो मुझे पूरा ऐसा घर्टन गुमा के आगे देखना पड़ता तब तर आगे कुछ आगया तो ओ मंगलम स्वहा हो जाता है पागल लोग चलो बातरा गाड़ी को भी पेटल पिला देते क्या तो डाल रुखना में देरो ना पैसा रख अरे में देरो ना पैसा हांटेड सौका फुरा करो यार किसका है गाड़ी अच्छा अच्छा पैटल अच्छा है दे 97 111 पावर लेगा तो 111 साधा लेगा तो एक सो चेंग हम एक सो चेंग हम एक सो चेंग और यह अपना फेमस चाय वाला विदगा लास्ट आमार तो तो काफी टाइम में आगे चाय पीके वीड़ो बनागे बड़ा मन विल्कुल नहीं है तो सॉरी यह देखो यह देखो इसने बोड भी लगा दिया अच्छा कासा तो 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 पर फ्लाइवर पे आपको पेंटिंग मिलेगा यहां पर अरे पुरे बनारस में जितने भी फेमस मन्दीर या कलाकृति या जो भी है ना वर्टेवर उस चीजी की पेंटिंग यहां पे लोग बना के पेंटिंग बनाते हैं फ्लाइवर पे में से हमारे हम मुंबई में होता है लो जी हागे है हम अपने दूसरे घर अच्छी घर बोले दे मेरे मामा का घर वो मेरे चाचा लोग का वहाँ पे गाओ और मेरे मामा लोग का यहाँ पे इधर आगे है ना ते लिए अगे आगे तुरा बत्व जाता हो याज कि गारी के दे लगाने कहे है आप अब अधर संदे मना रहे सब लोग आप आप अगर नंद मेले के आप तो यह की तो इस चाविल झाल झाल